Cause I just wanna go, go, go to the deep end. I just wanna go.
अगर फ्रेंड्स आपके पास realme का narzo n55 है तो मैं आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा इस फोन की top 10 most useful features के बारे में, जिनके बारे में आपको जरूर से पता होना चाहिए। ऐसे ऐसे टॉप 10 फीचर्स आपको इस फोन में बताऊंगा जिनके बारे में आपको जान के काफी अच्छा लगेगा। अगर आपको ये वाला वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक भी कीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स इस वीडियो को बिना टाइम वेस्ट करते हुए शुरू करते हैं। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स एक ही स्क्रीन पे दो ऐप्स को आप एक साथ यूज कर सकते हो। जैसे कि आप चाहते हो यूट्यूब के साथ किसी और ऐप्स को यूज करना या फिर आप दो ऐप्स को एक साथ यूज करना चाहते हो तो पहले किसी भी एक ऐप्स को ओपन कीजिए और यहाँ पे आने के बाद थ्री फिंगर से आपको इस तरह से अप करना होगा, ये ऊपर की ओर चला जाता है। अब नीचे और किस ऐप्स को आप यूज करना चाहते हो तो आपको वो ऐप्स ओपन कर लेना है। तो यहाँ पे आप दो ऐप्स को एक साथ यूज कर पाओगे। अगर ऊपर वाले को नीचे लाना चाहते हैं, नीचे वाले को ऊपर करना चाहते हैं तो आप ये भी स्विच कर सकते हैं। इसके लिए आपको बीच में क्लिक करना होगा और यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा। तो आप इस तरह से भी इसका डायरेक्शन बदल सकते हैं। इसके अलावा एक ऐप्स का आप ज्यादा एरिया में यूज करना तो यहाँ क्लिक करके आप किसी भी एक ऐप्स को ज्यादा एरिया में भी ला सकते हो। क्लोज करना चाहते हैं, एक ऐप्स को फुल स्क्रीन में करना है तो यहाँ क्लिक करके आप इस तरह से किसी भी ऐप्स को फुल स्क्रीन में ला पाएंगे। इस फोन की स्क्रीन को आप डबल टैप करके लॉक कर सकते हो। इस फीचर को चालू करने के लिए स्क्रीन पर टू फिंगर से पिंच इन कीजिए, साइड करने पर मोर देखिएगा, यहाँ क्लिक कीजिए। इसके बाद आप देख सकते हो डबल टैप का फीचर यहाँ पे मिल जाता है जो कि आपको यहाँ देखने को मिलेगा। इसको ऑन कर लीजिए। अब आप स्क्रीन को लॉक करना चाहते हो तो स्क्रीन पर डबल टैप कर दीजिए, स्क्रीन लॉक हो जाएगा। चाहे तो आप डबल टैप करके स्क्रीन को ऑन भी करा सकते हो, डबल टैप करके ऑन कर पाएंगे, डबल टैप करके ही ऑफ भी कर सकते हो। तो इसके लिए आपको स्क्रीन पर फिर से पिंच इन करना है, साइड जाने के बाद फिर से मोड पर जाइए, यहाँ से स्क्रॉल डाउन करना है, आपको देखने को मिलेगा डबल टैप टू बैक और टर्न ऑफ स्क्रीन, इसको ऑन कर लीजिए। अब आप चाहें तो डबल टैप करके ऑफ कर पाएंगे और डबल टैप करके ही स्क्रीन को ऑन कर पाएंगे। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स आपको स्मार्ट स्लाइड बार देखने को मिलता है, जिसकी मदद से आप किसी भी ऐप्स को फ्लोटिंग विंडो में यूज कर सकते हो और बहुत सारे ऐप्स को कहीं भी एक्सेस कर सकते हो। स्मार्ट स्लाइड बार को ऑन करने के लिए सबसे पहले चले जाइए फोन की सेटिंग में और यहाँ आने के बाद स्क्रॉल डाउन कीजिए, आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा स्पेशल फीचर। इस पर क्लिक करके आपको देखने को मिल जाता है स्मार्ट स्लाइड बार। यहाँ आके इसको ऑन करना है। अब आपके यहाँ पे बहुत सारे ऐप्स आपको स्मार्ट स्लाइड बार के अंदर देखने को मिलेंगे, जो कि कुछ इस तरह से आप निकालेंगे तब ये देखने को मिल जाएंगे। तो इस तरह से कहीं भी एक्सेस आप कर सकते हो, जैसे कि यहाँ पे स्क्रीनशॉट ले सकते हो, स्क्रीन को रिकॉर्ड कर सकते हो, डायरेक्ट फाइल मैनेजर को एक्सेस कर सकते हो। तो जैसे कि जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो फ्लोटिंग विंडो में ऑन हो जाता है। तो यहाँ पे टर्न ऑन पर क्लिक करना है। अब आपका फ्लोटिंग विंडो में आपका फाइल ओपन हो जाएगा। तो यहाँ कहीं भी आप चाहे तो इसको एक्सेस कर पाएंगे, कहीं से भी किसी भी ऐप्स फोटो वगैरह आप चला सकते हैं। बैकग्राउंड में जिस भी ऐप्स का आप यूज कर रहे हैं वो बैकग्राउंड में रहेगा, फ्रंट में आप दूसरे ऐप्स को भी यहाँ पे देख पाएंगे। तो यहाँ पे बहुत सारे एडिट ऑप्शन भी मिल जाते हैं। तो स्मार्ट स्लाइड बार को ओपन कीजिए, एडिट पर क्लिक कीजिए। तो यहाँ पे अपने फेवरेट ऐप्स को भी आप ऐड कर सकते हो जो कि यहाँ पे देखने को मिलेंगे। जैसे कि क्रोम को लगाना है तो इस तरह से क्लिक करेंगे और किसी भी ऐप्स को यहाँ जो आपको एडवांस में देखने को मिल रहा है इनको रिमूव करना है तो आप यहाँ क्लिक कर लीजिए, आपका वो रिमूव भी हो जाता है। तो इस तरह से फ्रेंड्स आपको बहुत सारे फीचर मिल जाते हैं जो कि स्मार्ट स्लाइड बार में अपने हिसाब से आप सेट करके रख सकते हो। इस फोन में फ्रेंड्स आपको ऐप ड्रॉइड सेलेक्टेड देखने को मिलता है और यहाँ पे जब अपने ऐप ड्रॉइड को ओपन करते हो तो डायरेक्टली कीबोर्ड ऑन हो जाता है। आप चाहे तो इस कीबोर्ड को डिसेबल कर सकते हैं, चाहे तो इस ऐप ड्रॉइड को ही डिसेबल कर सकते हैं। तो बात करते हैं पहले कीबोर्ड को डिसेबल कैसे करेंगे। तो यहाँ पे मैनेज का ऑप्शन देखिएगा, यहाँ क्लिक करके ऐप ड्रॉइड सेटिंग पर जाइए, यहाँ देखने को मिलेगा डिस्प्ले कीबोर्ड when स्टार्टिंग ऐप डॉट, इसको आपको डिसेबल कर देना है। आप जब अपने ऐप्स को ओपन करेंगे तो आपको कीबोर्ड शो नहीं होता। इसके अलावा अगर चाहें तो इस फोन में स्टैंडर्ड मोड का यूज करना तो आप वो भी कर सकते हैं, जो कि सभी ऐप्स आपकी होम स्क्रीन पर आ जाते हैं। इसके लिए स्क्रीन पर टैप एंड होल्ड करके साइड करने के बाद आपको मोड पर जाना है या देखने को मिल जाता है आपको होम स्क्रीन मोड। इस पर क्लिक करके आपको स्टैंडर्ड पर क्लिक करके अप्लाई करना है। सभी ऐप्स अब आपकी होम स्क्रीन पर आपको देखने को मिल जाएंगे। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स आपको रैम एक्सपेंड करने का ऑप्शन मिल जाता है। जितनी जीबी का रैम है उतनी जीबी का रैम और भी ज्यादा इस फोन के अंदर आप एक्सपेंड कर सकते हो। मतलब फोर जीबी है तो फोर जीबी और भी आप बढ़ा सकते हो। जिसके लिए आपको बढ़ाना है तो फोन की सेटिंग में जाना होगा। स्क्रॉल डाउन करके लास्ट में आइए, आपको दिखेगा अबाउट फोन, इस पर क्लिक करना है और यहाँ देखने को मिल जाएगा रैम का सेक्शन। इस ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। कितनी जीबी का रैम बढ़ा सकते हैं आप यहाँ पे वो देख सकते हैं, जिसकी one GB, two GB and four GB. अगर फोर जीबी का बढ़ाना है तो इस तरह से क्लिक करना है और अपने फोन को रीस्टार्ट करना है। तो जितनी जीबी का रैम है उतना जीबी रैम और भी आप इस फोन में एक्सपेंड कर पाओगे। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स आपको फ्लोटिंग विंडो का भी सपोर्ट मिल जाता है। जैसे कि आप किसी भी ऐप्स का फ्लोटिंग विंडो में यूज करना चाहते हैं तो पहले उस ऐप्स को ओपन कीजिए। इसके बाद रिसेंट बटन को प्रेस करना है, थ्री डॉट पर जाना है और यहाँ आने के बाद फ्लोटिंग विंडो देखने को मिल जाएगा। इसको ऑन करने के बाद आपका ये इस तरह से देखने को मिलेगा। आप इसको कहीं भी रख सकते हैं, इसको पॉपअप में भी कर सकते हैं, जिसके लिए आप इस तरह से क्लिक कर लीजिए, ये आपका पॉपअप में ऑन हो जाएगा। इसको आप कहीं भी आप एक्सेस कर सकते हैं। जैसे कि हम यहाँ पे प्ले स्टोर के अंदर है, इसमें एक्सेस करना है तो इस तरह से इस पर क्लिक करेंगे, ये आपका इस तरह से ओपन हो जाएगा। आप इसको रिसाइज भी कर सकते हैं, जिसके आप एक बार इस पर टैप कीजिए, ये आपका इस तरह से रिसाइज हो जाता है। अगर चाहें तो इसको फुल स्क्रीन में भी ला सकते हैं, जिसके लिए इस आइकन पर क्लिक करना होगा। इसको क्लोज करना है तो इस आइकन पर क्लिक करके आप इसको डायरेक्टली क्लोज भी कर सकते हैं। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स आपको स्मार्ट स्क्रीन के काफी अमेजिंग अमेजिंग फीचर मिल जाते हैं, जैसे कि लॉक स्क्रीन होने पर भी आप किसी भी ऐप्स को एक्सेस कर सकते हैं, लॉक स्क्रीन होने पर भी फ्लैश लाइट को ऑन कर सकते हो, कैमरा ऐप्स को ओपन करा सकते हो। तो बहुत सारे जेस्चर देखने को मिल जाएंगे। तो चलिए उनको कैसे एक्टिवेट करना है, किस तरह से यूज करना है, चलिए वीडियो में जानते हैं। आप सबसे जा-, पहले जाएंगे फोन की सेटिंग में और यहाँ से स्क्रॉल डाउन करेंगे। स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको देखिएगा एडिशनल सेटिंग, यहाँ क्लिक कर लीजिए। इस पर क्लिक करने के बाद आपको जेस्चर एंड मोशन देखने को मिल जाता है। इस पर क्लिक करके आपको यहाँ बहुत सारे जेस्चर मिलेंगे। तो सभी कंडीशन के लिए पहले अलाउ कीजिए या स्क्रीन ऑफ जेस्चर के लिए क्लिक कीजिए। अब आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है draw N O to open camera. इस ऑप्शन को ओपन करके गॉट it पर क्लिक करना है। अब आप लॉक स्क्रीन होने पर भी कैमरा ऐप्स को ओपन करा पाओगे विदाउट स्क्रीन को अनलॉक किए हुए। तो स्क्रीन पर आपको ओ स्वाइप करना है, आपका कैमरा ऐप्स डायरेक्टली ओपन हो जाएगा। तो स्क्रीन पर ओ बनाएंगे, आपका कैमरा ऐप ओपन हो जाएगा। तो इस तरह से आप देख सकते हो कैमरा ऐप्स ओपन हो गया है। अगर आप फ्लैश लाइट को ऑन करना चाहते हो तो आप उसको भी ऑन कर सकते हो, जिसके लिए आपको आपकी स्क्रीन में यहीं पर आ जाना है और यहाँ इस फीचर को ऑन करना है एंड गॉट it पर क्लिक करना है। अब लॉक स्क्रीन होने पर आप भी स्वाइप करेंगे, आपकी फ्लैश लाइट ऑन हो जाएगी। इसी तरीके से आप बहुत सारे म्यूजिक को कंट्रोल कर सकते हो और उसके अलावा और भी ऐप्स को लगा सकते हो। तो ये सब ऑप्शन आपको यहीं पर मिलेंगे। तो आपको यहीं पर आना है और यहाँ आने के बाद म्यूजिक कंट्रोल देखने को मिलेगा, इसको ऑन कीजिए। इसको ऑन करने पर लॉक स्क्रीन होगी, आप तब भी गाने को प्ले कर सकते हो, जिसके लिए आपको गॉट it पर क्लिक करना है। अब गाने को प्ले करना चाहते हो तो टू फिंगर से आपको डाउन करना होगा, आपका गाना प्ले हो जाएगा। गाने को नेक्स्ट करना है तो इस तरह से क्लिक करेंगे, गाना नेक्स्ट हो जाएगा। गाने को प्रीव्यू भी कर सकते हैं, मतलब पीछे वाला गाना चलाएं तो इस तरह से क्लिक कर लीजिए, आपका गाना पीछे वाला प्ले हो जाएगा।
तो ये सब फीचर्स आपको यहाँ से ऑन करने हैं, तो ये सभी लॉक स्क्रीन पर ही काम आएंगे। नीचे की ओर कुछ और भी कंट्रोल आपको देखने को मिलते हैं जिनकी मदद से आप अपने फेवरेट ऐप्स को रख सकते हो, किसी को कॉल लगा सकते हो और यहाँ पे किसी भी को भी अपने हिसाब से स्क्रीन को अनलॉक भी कर सकते हो। तो पहला ऑप्शन रहेगा ए से। इसको ऑन करने के बाद आप गॉट it पर क्लिक कीजिए और यहाँ इस साइड क्लिक करेंगे तो तीन ऑप्शन मिलेंगे, unlock, call and open apps. अगर अनलॉक को सेलेक्ट करेंगे तो आपकी स्क्रीन डायरेक्ट अनलॉक हो जाएगी। अगर कॉल के लिए सेलेक्ट करेंगे तो कोई भी फेवरेट ऐप आपको सेलेक्ट करना, मतलब कोई भी फेवरेट नंबर आपको सेट करना रहेगा तो वही नंबर से आपकी डायरेक्ट कॉल लग जाया करेगी जब आप स्क्रीन पे ए टाइप किया करेंगे। और इसके बाद ओपन ऐप से आप सेलेक्ट करके किसी भी आप ऐप्स को सेलेक्ट करेंगे तो वही डायरेक्टली आपका ऐप्स ओपन हो जाएगा। अब जैसे कि मैंने यहाँ पे सेटिंग यहाँ पे क्रोम के लिए सेलेक्ट कर लिया है। अब मैं लॉक स्क्रीन पर एक लिए टाइप करता हूँ तो यहाँ पे आपका डायरेक्टली क्रोम ब्राउजर ओपन हो जाएगा। कुछ इस तरह से डायरेक्टली आपका वही ऐप एक्सेस हो जाएगा जो भी आपने यहाँ पे सेलेक्ट किया हुआ है। तो और भी ऑप्शन मिलेंगे जैसे कि एम और डब्ल्यू, जिनमें से आप अपने हिसाब से रख सकते हो। डायरेक्ट कॉल का ऑप्शन है, अनलॉक एंड ओपन ऐप्स। तो फेवरेट ऐप्स को आप यहाँ से रख सकते हो। जब भी कभी कोई डायरेक्टली ऐप्स, ऐप, ऐप को एक्सेस करना है तो आप यहाँ पे उस ऐप्स को सेलेक्ट कर सकते हैं जो भी आपको जल्दी से एक्सेस करना रहता है। थोड़ा सा वापस आ जाएंगे। वापस आने के बाद आपको यहीं पर एडिशनल सेटिंग में और भी ऑप्शन मिल जाते हैं। सबसे पहले फीचर मिलेगा आपको यहाँ पे सिस्टम नेविगेशन का। इस पर क्लिक करके अपनी थ्री बटन नेविगेशन को आप हाइड करके इस फोन में जैसा नेविगेशन को सेट कर सकते हैं। तो इसके लिए आप इस ऑप्शन पर सेलेक्ट कीजिए एंड कैंसिल पर क्लिक करेंगे, आपकी हाइड हो जाएंगे थ्री बटन नेविगेशन और जैसे नेविगेशन सेट हो जाते हैं। यहाँ पे कुछ सेटिंग और बता दे रहा हूँ आपको जो कि बहुत अमेजिंग है। तो पहले तो आप इस फीचर को ऑन कीजिए, यहाँ से लाइन गायब हो जाएगी। दूसरा ऑप्शन आपको ये ऑन करना है। अब बैक बटन को प्रेस करते समय आपका फोन वाइब्रेट होगा। इस फीचर को ऑन ऑन कर लीजिए। अब आप जिस ऐप्स के अंदर हैं, इससे पहले जिस ऐप्स का आप यूज कर रहे थे तो उसमें जाने के लिए सिंपल आपको इस तरह से क्लिक करना होगा। तो आप एक ऐप्स के अंदर से दूसरे ऐप्स के अंदर चले जाएंगे, वापस उस ऐप्स में जाना तो इस तरह से स्विच हो सकते हैं बहुत आसानी से। तो जेस्चर का ये काफी यूजफुल फीचर हो जाता है। इस फोन में फ्रेंड्स आपको वन हैंडेड मोड का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है। उसको ऑन करने के बाद आप इस फोन के अंदर वन हैंडेड मोड का यूज कर पाएंगे, एक हाथ से बहुत आसानी से यूज कर पाएंगे। तो फोन की सेटिंग में जाकर स्क्रॉल डाउन कीजिए, एडिशनल सेटिंग में आ जाइए और यहाँ आने के बाद आपको देखने को मिल जाता है वन हैंडेड मोड। इसको आके ऑन कर लेना है। अब किसी भी ऐप्स को आप वन हैंडेड मोड पे यूज करना चाहते हो तो इस तरह से आपको अपने फिंगर से डाउन करना होगा, आपका ये फोन वन हैंडेड मोड पे ऑन हो जाता है। अब नीचे की ओर किसी भी ऐप्स को एक हाथ, एक हाथ से बहुत आसानी से आप यूज कर सकते हो, वन हाथ से मतलब वन हैंड से यूज कर सकते हो। अगर इस स्क्रीन को आप फुल स्क्रीन में लाना चाहते हो तो ब्लैंक स्क्रीन पर क्लिक कर देना, आपका ये फुल, फुल स्क्रीन हो जाएगा। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स आप कैमरे से रिलेटेड काफी अच्छे अच्छे फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। जैसे कि आप स्क्रीन को टैप करेंगे आपका फोटो क्लिक हो जाएगा। अगर आप पाम दिखाएंगे फोन के सामने तो आपका फोटो क्लिक हो जाएगा। तो इस फीचर को ऑन करने के लिए सबसे पहले फोन की सेटिंग में जाइए, यहाँ सेटिंग आइकन पर क्लिक कीजिए। आपको यहाँ देखने को मिल जाता है शूटिंग मेथड, इस पर क्लिक करना है। अगर आप स्क्रीन को टैप करके फोटो को लेना चाहते हैं तो आपको यहाँ टैप टू कैप्चर के लिए ऑन करना है। अब आप स्क्रीन को कहीं भी ब्लैंक एरिया में क्लिक कर लीजिए, आपका फोटो क्लिक हो जाएगा। इसके अलावा चाहते हो आप आपका पाम दिखाएं, आपका फोटो क्लिक हो जाए तो आप इस फीचर को ऑन करके वो भी ऑन करा सकते हो। अब आप कैमरे के सामने इस तरह से पाम दिखाएंगे, आपका फोटो क्लिक हो जाएगा। इस फोन के अंदर फोन का जो वॉल्यूम डाउन बटन है इसको दो बार प्रेस करके आप डायरेक्टली कैमरा ऐप्स को ओपन करा सकते हो, वो भी लॉक स्क्रीन होने पर। इस फीचर को ऑन करने के लिए कैमरा ऐप्स में जाइए, सेटिंग आइकन पर क्लिक कीजिए। इसके बाद आपको यहाँ देखने को मिल जाता है एडवांस सेटिंग, इस पर क्लिक करना है और इसको आपको ऑन कर लेना है, जो कि यहाँ पे आपको देखने मिलेगा क्विक लॉन्च जेस्चर। इसको ऑन करने के बाद लॉक स्क्रीन होने पर आपको दो बार वॉल्यूम डाउन बटन प्रेस करना है, आपका कैमरा ऐप्स ओपन हो जाएगा। इस फोन को फ्रेंड्स आप ऑटो शेड्यूल पे सेट कर सकते हो, जैसे कि नाइट में आपका 12 बजे फोन ऑटोमेटिक स्विच ऑफ होना चाहिए, सुबह मॉर्निंग के अंदर आपका फोन 4 बजे ऑन हो जाना चाहिए। तो आप इस फोन के अंदर ऐसा शेड्यूल बना सकते हो जो ऑटोमेटिकली काम करेगा। तो इसको ऑन करने के लिए आपको फोन की सेटिंग में जाना है, यहाँ से स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद एडिशनल सेटिंग में आ जाइए, फिर से स्क्रॉल डाउन कीजिए, आपको पावर शेड्यूल का एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जो कि आप शेड्यूल पावर ऑन ऑफ पर क्लिक करके उसको सेट कर सकते हैं। अब यहाँ पे आप ऑटो ऑन का यहाँ पे टाइम डाल सकते हैं, कितने समय आपका फोन ऑन होना चाहिए, किस दिन होना चाहिए, आप वो भी सेट कर सकते हैं। सभी डेज देखने को मिल जाते हैं, यहाँ एवरी डे को सेलेक्ट कर सकते हैं, नहीं तो रिपीटेड डे के लिए भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा ऑफ किस टाइम होना चाहिए आप उसको भी सेट कर पाएंगे। तो ये काफी एडवांस फीचर हो जाता है, अगर आप चाहते हैं रात में आप डिस्टर्ब ना हो तो आप इसका यूज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये कुछ यूजफुल फीचर थे इस फोन के, जिनके बारे में आज की इस वीडियो में आपको बता चुका हूँ। आशा करता हूँ फ्रेंड्स आपको ये वाला वीडियो काफी अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye and take care.